अर्थी विवस्ता में सुस्ती और बढ़ती बेरोजगारी के बीच मोधी सरकार आज आम बजट पेश किये वित्यमंद्री निर्मना सीतरमन ने अपने बजट भाशन के दरान कहा कि देश को नई दिशा देने का प्रयास किया जा रहा है युवाओं को रोजगार देने के लिए एक कटी बंध है जी असी लागू करना सरकार का अतिहासिक फैसला है देश की अर्थी विवस्ता के नीव मजबूत है देश हमारी आर्थिक नीडियों पर भरुसा करता है हम भविश में गाउं को और रोजगार देंगे वित्यमंत्री ने बताया कि सरकार LIC का एक बड़ा हिस्सा बेचेगी वही आईडियाई बैंक में अपने हिस्सदारी बेचेगी वही जीडिप में मामली बढ़ोत्री का अनुमान जताया गया है जबकि 2021 जीडिपी ग्रोथ 10 फीसदी बढ़ने का अनुमान है 3.8 फीसदी वित्य घाटे का अनुमान है टेक्स के बारे में बताया कि नई कंपनियों के लिए कॉर्पोरेट टेक्स 15 प्रतिशत किया गया है वही मैनुफेक्टरिंग में पुरानी कंपनियों के लिए 22 प्रतिशत टेक्स लगेगा 5 लाग तक की आये पर कोई टेक्स नहीं लगेगा जबकि 5 से 7.5 लाग तक की आये 10 प्रतिशत 7.5 से 10 लाग तक की आये पर 15 प्रतिशत 10 से 12.5 लाग की आये पर 12.5 से 15 लाग क्याए पर 25 प्रतिशत और 15 लाग से जादा क्याए पर 30 प्रतिशत टेक्स चुकाना होगा